आज का दिन साब्धाने पूर्वक को जारे आज किसी भी प्रकार से कोई नया काम शुरू ना करे आज आपका स्वास्त भी गड़ सकता है खानपान में विशेश ध्यान रखना आपके लिए जरूरी है आध्यात्मिक्ता के लिए कुछ समय निकाले मिथुन आपका दिन आनन प्रमोद तता भोग विलास में गुजरेगा दोस्तों से मुलाकात हो सकती है कहीं बाहर जाने का कारिक्रम बन सकता है वाहन सुक मिलेगा नए वस्तर की खरीदी और उसे पहनने के अफसर प्राप्थ होंगे कर्क आपका दिन अच्छी तरह से गुजरने वाला है घर में शान्ती तता आनन का वादवरन रहेगा सुक मैं प्रसंग बनेंगे आप जो भी काम करेंगे उसमें यश्प्राप्थ होगा आरो के अच्छा रहेगा घर में परिजनों के साथ हर्शो लास में समय गुजरेगा सिंग आज का दिन आनन से गुजरने वाला है आज आप अधिक कालपना शेल बने रहेंगे साहित स्रिजन के तहद मौलिक रूप से कावे रचना की प्रेंटना होगी किसी प्रिये मित्र के साथ हुई भेट शुफ वलदाई होगी कन्या आज का दिन आपके लिए अच्छा नहीं है शारिरिक तता मांसिक स्वास्थ ठीक नहीं रहेगा कई परिशानियों की कारण मन व्याकुल रहेगा इस फूर्ती का अभाव होगा स्वजनों के साथ अनबन रहेगी माता के स्वास्थ की चिंदा सताएगी तुला, आपका दिन शुप वल्दाई होगा बंधों के साथ अच्छे संबन रहेंगे उनके साथ बैट कर घर की समस्या पर चर्चा होगी किसी छोटे धार में के स्थाल पर जाने का सफल आयोजन होगा धनलाप का योग है विदेश से अच्छे समाचार आएंगे रिश्चिक, आज साधारन लाप का दिन है व्यारत के खर्च पर रोक लगानी होगी परिवार में जगड़े ना हो इसके लिए अपनी वाड़ी पर कंट्रोल रखें कुटुम के सदस्यों के बीच की गलत फ्यामी को दूर रखें शारेरिक परिशानी के साथ मन में चिंता रहेगी धनू, आज का दिन काम और पढ़ाई में सफलता के लिए समय बहुत अनुकूल है विदेश व्यापार से लाप हो सकता है आप धार्मिक और शुप काम कर सकेंगे संबंदियों और मित्रों से मिलकर आप खुश होंगे वित्यलाब हो सकता है मकर आपको स्वास्त संबंदी शिकायत रहेगी मानसिक भय हो सकता है व्यफसाय में दूसरों की दखलंदाजी परिशान करेगी धर्म और समाच से संबंदित कामों के पीछे पैसे खर्च हो सकते हैं शत्रों से कष्ट हो सकता है कुम्ब आज का दिन शुबमंगलकारी काम के लिए अच्छा है अब विवाहितों के लिए वैवाहिक योग हैं संतान और पत्नी की तरफ से अच्छी समाचार मिलेंगे पारिवारिक और दामपत्य जीवन में आनंद और संतोष प्राथ कर सकेंगे मीम आपके सबी काम सरलता से पूरे होंगे भागय आपके साथ है व्यवसाय में पदोननती या वृद्धी हो सकती है व्यापार में आपको रुके हुए पैसे मिलेंगे पिता तथा बुजूर की तरफ से लाब हो सकता है आर्थिक और पारिबारिक सुख प्राथ कर सकेंगे